ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। सोमवती अमावस्या पर करें कुछ खास उपाय जिसको करने से आप हो जाएंगे मालामाल। जी हाँ, कुछ ऐसे खास उपाय जो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। अगर आप इसे विश्वास और श्रद्धा के साथ करते हैं ना, तो जीवन के जब कष्ट दूर हो जाते हैं तो अपने आप ही आप मालामाल हो जाएंगे। जी बिल्कुल। तो सावन मास में आने वाली अमावस्या को श्रावणी अमावस्या भी कहा जाता है, जिसे कि हरियाली अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन पितरों की शांति के लिए पिंडदान और दान धर्म अवश्य करना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा अधिक विशेष महत्व रखते हैं। जीवन के आपके कई बदलाव आते हैं। पितृ प्रसन्न है ना तो जीवन में वाकई में खुशियाँ आने लगती हैं। आपके पूर्वज प्रसन्न है ना तो वो हमेशा आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, खुशहाली बनी रहती है। अगर आपके पितृ बिल्कुल प्रसन्न नहीं है ना तो घर में कभी खुशियाँ आती ही नहीं है, मांगलिक कार्य तक रुक जाते हैं। तो सबसे सर्वप्रथम अपने पितरों को ना बिल्कुल अच्छे से प्रसन्न कीजिए। तो कभी भी अमावस्या के दिन आप ये छोटे से उपाय कर सकते हैं, किसी भी अमावस्या के दिन। तो सोमवती अमावस्या के दिन पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए सबसे उत्तम है कि इस दिन आप एक आसान सा उपाय ज़रूर करें। अपने नाराज़ पितरों को प्रसन्न करने के लिए सबसे पहले आप किसी भी पवित्र नदी में स्नान करें। अगर नहीं जा पा रहे हैं तो अपने नहाने वाले जल में ही थोड़ा सा पवित्र नदी का जल डालें और फिर उससे स्नान करें। इस दिन आप किसी भी ब्राह्मण को भोजन अवश्य कराएं और साथ में अपनी क्षमता अनुसार कुछ भी दान पुण्य अवश्य करें, जो भी आपकी क्षमता हो जीवन में अगर वाकई में सुख समृद्धि पाना चाहते हैं तो। इस दिन आप गायत्री मंत्र का जाप भी अवश्य करें। शिवजी जी की पूजा आराधना करना बिल्कुल भी ना भूलें। शिवजी जी के गायत्री मंत्र का जाप अवश्य करें 108 बार, जिससे कि जीवन के सभी कष्ट और परेशानियां दूर होती हैं। यह मंत्र मैं आपको बता देती हूँ, मंत्र किस प्रकार है। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय च धीमहि तनो रुद्र प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप आप जितनी मर्जी बार करेंगे ना, आपके जीवन के सारे कष्ट, सारी परेशानियां दूर हो जाएगी। जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया, दान करें। जी हाँ, अपनी क्षमता अनुसार इस दिन आप व्रत भी रखें, दान भी करें, जिससे कि आपके पितरों की आत्मा को शांति प्राप्त होगी। किसी भी गरीब जरूरतमंद को कुछ भी दान कर सकते हैं आप। इस दिन पीपल, बरगद, केला, नींबू, तुलसी आदि का वृक्षारोपण करें। जी हाँ, कोई ना कोई किसी ना किसी चीज़ का पौधा ज़रूर से ज़रूर आज के दिन लगाएं, जिसे बहुत ही ज़्यादा अधिक शुभ माना जाता है। इन वृक्षों में देवताओं का वास होता है और आपके देवता भी प्रसन्न होते हैं, साथ में आपके पितृ भी प्रसन्न होते हैं। तो पीपल की पेड़ की परिक्रमा करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस दिन पीपल की जड़ में कच्चा दूध और उसमें काले तिल मिला के ज़रूर अर्पण करें। चाहे तो आप गुड़ और काले तिल मिला के भी अर्पण कर सकते हैं। तिल के तेल का दीपक जरूर प्रज्वलित करें और वहीं बैठ के ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 108 बार जाप जरूर करें। पीपल के वृक्ष की परिक्रमा अवश्य कीजिएगा। 108 बार कर पाएंगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप सिर्फ 7 बार भी करेंगे ना तो भी चलेगा, मगर करिए ज़रूर। और पितृदोष इससे आपकी हर एक मनोकामना अवश्य पूर्ण होंगी, आपके जीवन के हर कष्ट दूर होंगे और आपके पितृ भी प्रसन्न होंगे और कुंडली से पितृ दोष भी दूर होगा। किसी भी नदी या जलाशय, तालाब, जो भी आपके घर के आसपास हो, आटे आटा ले लीजिए गूंद कर, उसकी गोलियां बना लें और मछलियों को ज़रूर से ज़रूर डाल के आएं। ओम नमः शिवाय का जाप करते रहें। इससे भी आपके पितृ प्रसन्न होते हैं, जीवन की हर परेशानियां दूर होती है। जीवन को खुश करने के लिए, कष्टों से को दूर करने के लिए छोटे-छोटे से उपाय किसी भी अमावस्या के दिन आप कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कहते हैं ना कि एक उपाय बदल सकता है ज़िंदगी। जी हाँ, ये बहुत ही खास उपाय है, इसको करने से जीवन की काफ़ी परेशानियाँ दूर होंगी। और कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्ण लिखना भी मत भूलिएगा। मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आऊँगी इस तरह की जानकारी के साथ में। जय श्री कृष्ण दोस्तों।